नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे wondershare filmora पे किस तरीके से हम कैच मेमोरी को डिलीट कर सकते हैं और हमें कैच मेमोरी कौन से कौन से टाइप के wondershare filmora के फाइल पे देखने को मिलता है। चलिए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं। दोस्तों wondershare filmora को यूज करते करते आप स्टोरेज पे अगर चेक करोगे तो आप देख पाओगे कि स्टोरेज आपका फुल होते जा रहा है। तो दोस्तों आप कैच मेमोरी को किस तरीके से डिलीट कर सकते हो, चलिए आज की इस वीडियो में हम बढ़ते हैं। तो चलिए अब हम इसे क्लोज कर देते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, my computer को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, आपको डॉक्यूमेंट फाइल पे जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे वंडरशेयर की filmora की फाइल आपको देखने को मिल जाएगी। आपको यहाँ पे उसके प्रॉपर्टीज पे जाना है। तो जैसे आप उसके प्रॉपर्टीज को चेक करोगे दोस्तों तो आप यहाँ पे देख पाओगे कुछ इस तरीके का यहाँ पे स्टोरेज हमारा अभी देखने को मिल रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हो दोस्तों लगभग 80 जीबी का स्टोरेज कंजप्शन है यहाँ पे हमारा wondershare filmora की फाइल पे। तो चलिए हम इसे ओपन करते हैं। जैसे दोस्तों आप ओपन कर लेते हैं फाइल को, आपको फिर से और एक फोल्डर को ओपन कर लेना है। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अगर आपने वॉइस ओवर किया है तो आपको वॉइस ओवर की फाइल यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। चलिए हम वॉइस ओवर वाले फाइल पे जाते हैं। वॉइस ओवर वाले फाइल पे अगर मैं जाता हूं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो वॉइस ओवर है वो डिलीट हो गया। तो दोस्तों वॉइस ओवर को मैंने कुछ ही टाइम पहले डिलीट किया हुआ था, मैं आपको रिसाइकल बिन पे शो कर दूंगा। तो दोस्तों अगर आपने सारे प्रोजेक्ट को एक्सपोर्ट कर लिया है तो वॉइस ओवर को यहाँ से डिलीट कर दे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे रेंडर का फोल्डर देखने को मिल जाएगा। अगर आप प्रॉपर्टीज पे जाके चेक करते हैं तो लगभग थर्टी सेवन जीबी का यहाँ पे स्टोरेज कंजप्शन है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। तो ये हमारा render cache है दोस्तों। अगर मैं कोई भी फाइल को यहाँ पे ओपन करता हूँ तो हमारा यहाँ पे कोई भी फाइल वर्केबल नहीं है। जी हाँ दोस्तों, कोई भी काम का नहीं है। तो चलिए हम इसे सारे फाइल्स को डिलीट कर देते हैं। तो चलिए थर्टी सेवन जीबी हमारा यहाँ से render cache हमारा डिलीट हो जाएगा दोस्तों। मैं अगर my computer को ओपन करके दिखाता हूँ दोस्तों तो आप देख सकते हैं हमारा स्टोरेज कुछ इस तरीके का है। तो चलिए हम इसे डिलीट कर देते हैं। जैसे ही हम render cache को wondershare filmora के फोल्डर से डिलीट कर देंगे दोस्तों, render cache हमारा एक तरह का जंक फाइल है दोस्तों, उसे डिलीट करने से हमारे सिस्टम पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ दोस्तों, स्टोरेज की कैपेसिटी पे इंक्रीजमेंट जरूर आएगा, तो इसे रखने से कोई फायदा नहीं, आप इसे डिलीट कर दें। डिलीट करते ही ड्राइव पे स्टोरेज का कैपेसिटी इंक्रीज हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, जैसा मैंने पहले ही बताया था, मैंने रिकॉर्डिंग को कुछ ही टाइम पहले डिलीट किया था। तो रिसाइकल बिन को जैसे ही मैं ओपन करता हूं, आप यहाँ पे देख सकते हैं सारा रिकॉर्डिंग यहाँ पे मौजूद है। आप इसे भी डिलीट कर दें। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं render cache का फाइल यहाँ पे क्लियर हो गया। उसके बाद आपको प्रॉक्सी वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। प्रॉक्सी वाले फोल्डर पे जाएं, उसकी प्रॉपर्टीज को चेक करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ भी इकतीस जीबी की स्टोरेज कंजप्शन आपको लगभग यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इससे आप दोस्तों ओपन करें। जैसे ही आप ओपन करते हैं, ओपन करते ही आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का मीडिया फाइल्स आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये फाइल सारे एक्सपोर्टेड कैच है। जब आप एक्सपोर्ट कर चुके हो वीडियो को तब उसकी जो फाइल है आपको यहाँ पे एक देखने को मिल जाएंगे। और साथ ही दोस्तों आपको आउटपुट पे भी देखने को मिल जाएगा जो मेन फाइल है। इसको अगर आप प्ले करोगे तो आप इसे किसी तरीके का यूज में नहीं ला सकते। तो ये भी एक तरीके का कैच है दोस्तों।
सेलेक्ट ऑल करके आपको क्या करना है, इसे डिलीट कर देना है। तो दोस्तों इसी तरीके से Wondershare के सारे कैच मेमोरी को आप डिलीट कर सकते हो अपने पीसी से। दोस्तों अगर आप आउटपुट पे जाते हो तो यहाँ भी आपको कुछ इस तरीके का फाइल्स आपको देखने को मिल जाएगा। ये सारे मेन फाइल है दोस्तों, तो इसे आप चाहे तो रख सकते हो या फिर आप अपने मुताबिक इसे डिलीट भी कर सकते हो। तो इसी तरीके से दोस्तों आप Wondershare filmora के कैच को डिलीट कर सकते हो। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, नोटिफिकेशन को ऑल पे रखें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।